आप सभी का MedicosTopic पे स्वागत है। आज मैं बात करने वाली हूँ Ovarian cycle के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल की कॉर्टेक्स एंड मेडुला, तो कॉर्टेक्स जो होता है ये आउटर स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं एंड मेडुला इनर स्ट्रक्चर को बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट ऑफ ऑल की प्राइम प्राइमोर्डियल फॉलिकल्स जो होता है ये फर्स्ट डे इसका फॉर्मेशन होता है। ये सब साइकिल जो हम बता रहे हैं इसके लिए मेन रिस्पॉन्सिबल होता है एफ एस एच हार्मोन, यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो कि फॉलिकल को क्या करता है, स्टिमुलेट करता है और उसको मैच्योर करता है। तो फर्स्ट डे प्राइमोर्डियल फॉलिकल बना, then उसके बाद प्राइमरी फॉलिकल में वो चेंज होगा, ठीक है। और प्राइमरी फॉलिकल जो रहता है वो एक डेवलपिंग फॉलिकल्स, मतलब प्राइमरी फॉलिकल सेकेंडरी में चेंज होगा, then secondary फिर टर्शरी में चेंज होता है। उसके बाद क्या होता है कि एक मैच्योर फॉलिकल बनता है जो जिसे कि हम ग्राफियन फॉलिकल बोलते हैं। ये ट्वेल्व डेज में बनता है एक ग्राफियन फॉलिकल। अब क्या होगा कि ये ओव्यूलेशन होता है, मतलब कि ये जो दिख रहा है आप लोगों को, ये ग्राफियन फॉलिकल जो है वो रप्चर हो गया है फोर्टीन डेज में और इसमें से एक ओवम रिलीज़ होता है। अगर इस टाइम आप इंटरकोर्स कर रहे हो then pregnancy conceive कर लोगे। तो फोर्टीन डेज़ में ओव्यूलेशन होता है, उसके बाद ओवम यहाँ से रिलीज़ होता है जो कि स्पर्म का वेट करता है। अगर ओवम और स्पर्म मिल जाए then fertilisation हो जाता है। उसके बाद कॉर्पस ल्यूटियम में वो चेंज होता है। कॉर्पस ल्यूटियम जो होता है अब ये प्रेगनेंसी में हेल्प करेगा, तो ये फॉर्मेशन करता है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का फंक्शन क्या है कि ये प्रेगनेंसी में हेल्प करता है, ठीक है। मतलब कि ये जो यूट्रस का वॉल होता है उसको थिक करता है ताकि बेबी का ग्रो अच्छे से हो पाए और प्रेगनेंसी में ये हेल्प करता है। अगर फर्टिलाइजेशन ना हुआ then corpus luteum जो है ये कॉर्पस एल्बिकेंस में चेंज होता है ट्वेंटी एट डेज़ में, then menstrual cycle होता है।